आकाश में नाचते हुए सुंदर रंग और पैटर्न एक ऐसा क्षण है जिसे आप जल्द ही कभी भी भूलने की संभावना नहीं रखते हैं। सर्दियों के समय में दुनिया भर से लोग इस शानदार लाइट शो की एक झलक पाने की उम्मीद में Norway जाते हैं। लेकिन उन्हें देखने के लिए सबसे अच्छी जगह कहाँ है और कब है? सितंबर अक्टूबर, गर्मियाँ बीत चुकी हैं, लेकिन साल के अंत की तरह लंबे समय तक अंधेरा नहीं रहेगा। हालाँकि, इस दौरान बहुत अधिक सौर गतिविधि होती है, जिसका अर्थ है कि रोशनी देखना संभव है। नवंबर फरवरी, इन महीनों के दौरान सूरज एक दुर्लभ घटना है, दिन में कुछ घंटों के लिए बहुत कम दिन की रोशनी होती है। तो आपको निश्चित रूप से अंधेरा मिलेगा, लेकिन साथ ही बर्फ और बादल छाने की संभावना बहुत अधिक है जो रोशनी देखने की संभावना में हस्तक्षेप कर सकती है। दिसंबर एक लोकप्रिय महीना है क्योंकि बहुत से लोग क्रिसमस की छुट्टियों को अपनी क्रिसमस छुट्टियों के साथ जोड़ना पसंद करते हैं। मार्च, यह महीना वसंत की शुरुआत है और शरद ऋतु के महीनों की तरह अधिक दिन की रोशनी होगी। उच्च स्तर की सौर गतिविधि के कारण मार्च अभी भी Norway में रोशनी देखने का एक अच्छा समय। उत्तरी रोशनी का क्या कारण है? Northern Lights या aurora borealis, यदि आप चाहें तो एक प्राकृतिक घटना है जो तब घटित होती है जब सूर्य से आवेशित कण पृथ्वी के वायुमंडल के संपर्क में आते हैं। ये सब सूर्य द्वारा भारी मात्रा में प्लाज्मा फेंकने से शुरू होता है, जिसे सौर तूफान के रूप में जाना जाता है, जो 8 मिलियन किमी घंटा तक की गति से प्रवाहित होता है। जब सौर तूफान पृथ्वी पर पहुंचता है तो यह मैग्नेटोस्फीयर से टकराता है, पृथ्वी के चारों ओर बना एक चुंबकीय क्षेत्र सौर तूफान से गैसों और कणों को हमारे ध्रुवों की ओर खींचता है। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक, कमेंट, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।